अरे सुनो दानव, इस घर से तुम निकल जाओ। यह घर इन दोनों का पूर्वजों का है। इस घर में तुमको रहने का कोई हक नहीं। इस घर को तुम छोड़ के अभी के अभी चले जाओ।
मूर्ख तुम लोगों की इतनी हिम्मत, आज तुम्हें यहाँ पर मरना ही होगा। मैं तुम्हें आज इतनी बुरी मौत दूंगा, तुम्हारी रूह भी कांप उठेगी।
तो हे गाइस, जो इंट्रो वीडियो में देखे हैं आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। अगर आप लोग भी उस तरीके से अपने मोबाइल का यूज करके घोस्ट वाला कार्टून वीडियो बनाना सीखना चाहते हैं तो आज इस वीडियो को पूरा कंप्लीट जरूर देखेगा। इस वीडियो के अंदर आप लोग को बताऊंगा कि कैसे आप लोग अपने मोबाइल का यूज करके बिल्कुल फ्री में घोस्ट वाला कार्टून वीडियो बना सकते हैं, जो कि आप लोग इंट्रो वीडियो में देखे हैं। कैसे आप लोगों को एडिटिंग करना है, कहाँ से आप लोगों को साउंड इफेक्ट लगाना है, कहाँ से आप लोगों को उसके अंदर बैकग्राउंड फोटो या अलग से जो भी मटेरियल यूज हुआ है सारा कुछ कैसे यूज करना है, आज इस वीडियो के अंदर एक एक स्टेप और एक एक सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ। यानी कि काफ़ी प्रोफेशनल लेवल का आप लोगों को मैं घोस्ट वाला कार्टून वीडियो बनाने के लिए सिखाने वाला हूँ। इस वीडियो के अंदर आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा एडिटिंग सीखने को मिल जाएगा, जो कि उस तरीके से अगर आप लोग cartoon story बनाएंगे यानी कि घोस्ट वाला स्टोरी बनाएंगे तो यूट्यूब पे काफ़ी ज़्यादा कार्टून वीडियो चलता है। अगर घोस्ट वाला आप लोग कार्टून वीडियो बनाएंगे तो आप लोगों का यूट्यूब चैनल काफ़ी तेज़ी से ग्रो होगा। अगर नहीं बात मानते हैं तो आप लोग जाकर चेक कर लीजिएगा, सिंपली यूट्यूब पे जाकर सर्च कर दीजिएगा घोस्ट वाला कार्टून मोटू पतलू वाला, इस तरीके से सर्च कर दीजिएगा। उसके बाद आप लोगों के सामने जो रिजल्ट आएगा आप लोग देखकर काफ़ी ज़्यादा चौंक जाएंगे। तो आज इस वीडियो के अंदर आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे काफ़ी प्रोफेशनल लेवल का आप लोग अपने मोबाइल के यूज करके घोस्ट वाला कार्टून वीडियो बना सकते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं जो भी यहाँ से कैरेक्टर यूज करूंगा और जो भी बैकग्राउंड यूज करूंगा आप लोगों का उसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अंदर और भी कुछ जो यूज करूंगा उसको कहाँ से डाउनलोड करना है इस वीडियो के अंदर बताया हूँ। अगर इस वीडियो को पूरा देखेंगे तभी आप लोगों को समझ में आएगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे और फटाफट यहाँ से आप लोगों को बता देते हैं कैसे आप लोगों को वीडियो क्लिप बनाना है, कैसे एडिटिंग करना है, कैसे वॉइस एड करना है, सारा कुछ बताने वाला हूँ इस वीडियो को। तो जरूर इस वीडियो को देखिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को प्लीज़ यहाँ से सब्सक्राइब वाला बटन जो आ रहा है इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके जरूर पे ऑल पे कर दीजिएगा, ताकि जब भी इस तरीके का वीडियो मैं अपलोड करूँ नोटिफिकेशन सीधे आप लोगों तक जल्द से जल्द पहुंच जाए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। कार्टून्स एप्लीकेशन को ओपन कर लिया हूँ। इस एप्लीकेशन से आप लोगों को पहले क्लिप को बनाना होगा। क्लिप कैसे बनाना है इस वीडियो के अंदर आप लोगों को बताने वाला हूँ। सबसे पहले जो मेरे सब्सक्राइबर हैं ये chroma toons एप्लीकेशन क्या है उनके उनको मैं बता देता हूँ। इस एप्लीकेशन की मदद से आप लोग कोई भी कार्टून वीडियो बना सकते हैं। अगर आप लोग को बिल्कुल भी कार्टून वीडियो बनाना नहीं आता है तो आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल का वीडियो देखकर काफ़ी ईजिली कार्टून वीडियो बनाना सीख सकते हैं। इस एप्लीकेशन का नाम है chroma toons एप्लीकेशन। आप लोग इसे प्ले स्टोर से काफ़ी ईजिली बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। कैसे यूज करना है आप लोग को मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत ढेर सारा वीडियो मिल जाएगा, जो कि एक एक करके आप लोग सभी वीडियो को देखकर आप लोग यहाँ से कार्टून वीडियो बनाना सीख सकते हैं। इस वीडियो के अंदर आप लोग को बताऊंगा कि कैसे आप लोग घोस्ट वाला सीन को क्रिएट कर सकते हैं।
तो सबसे पहले यहाँ से आप लोगों को लेफ्ट स्टार्ट पे क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ से स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो टाइप वन और टाइप टू का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग दोनों में से ट्राई कर लीजिएगा कि आप लोगों के मोबाइल में कौन सा सपोर्ट कर रहा है। उसके बाद यहाँ से ओके कर दीजिएगा। अब यहाँ से इस एप्लीकेशन का आप लोगों को यहाँ से चार कैरेक्टर देखने को मिल जाएगा, जो कि इन चारों कैरेक्टर का भी यूज करके आप लोग कार्टून वीडियो बना सकते हैं। अब कैसे बनाना है चलिए आप लोगों को बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ से इस यहाँ से कैरेक्टर पे क्लिक करेंगे तो इस एप्लीकेशन के अंदर भी आप लोगों को बहुत सारा कैरेक्टर देखने को मिल जाएगा, जो कि इनका भी यूज करके आप लोग वीडियो बना सकते हैं। बट यहाँ से मैं दो कैरेक्टर इस एप्लीकेशन का लेने वाला हूँ और यहाँ से दो कैरेक्टर अलग से लेने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ से फटाफट यहाँ से कैरेक्टर को ले लेते हैं। तो करेक्टर को लेने के लिए सिंपली यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद यहाँ से आप लोगों को जो यहाँ से चुड़ैल का जो यहाँ से आप लोगों का यहाँ से ऑप्शन है तो इसको नॉन कर दीजिएगा और यहाँ से लेडी थ्री जो है इसको आप भी इसको भी आप लोग बंद कर दीजिएगा। तो चाहे तो यहाँ से मैं लेडी फोर को बंद कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ से लेडी थ्री और यहाँ से लिटिल बॉय को रहने देता हूँ, जो कि यहाँ से आप लोग ऐड कर सकते हैं। अब बारी आता है जो दो करेक्टर जो अलग से ऐड करना है उसको कैसे ऐड करना है। सिंपली यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों के सामने इस तरीके से चार बॉक्स नजर आएगा। इन चारों बॉक्स में आप लोगों को कस्टम करेक्टर ऐड कर सकते हैं, बट यहाँ से मैं दो ही करेक्टर को ऐड करने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ से जो नॉन का ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक करके आप लोगों को यहाँ से नीचे के साइड जाएंगे तो आप लोगों को इंपोर्ट कस्टम का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस इंपोर्ट कस्टम पे क्लिक करके आप लोगों को करेक्टर को ऐड करना होगा। करेक्टर ऐड कैसे करना चलिए आप लोगों को मैं बता देता हूँ। सिंपली इंपोर्ट कस्टम पे क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ से फ्रॉम ड्राइव का जो ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से इसके सामने जो व्हाइट कलर का छोटा सा बॉक्स है इस बॉक्स में इस तरीके से टिक लगा देना होगा। उसके बाद यहाँ से लोड पे क्लिक करना होगा। अगर आप लोग लोड पे क्लिक करते हैं, अगर आप लोगों का इस तरीके से गैलरी ओपन नहीं होता है, गैलरी फाइल फोटो का इस तरीके का ऑप्शन नहीं आता है, तो इस एप्लीकेशन को फिर से अनइंस्टॉल करके फिर से इंस्टॉल कर लीजिएगा, आप लोगों का प्रॉब्लम सही हो जाएगा। फिर भी नहीं होता है तो आप लोग कोई दूसरे मोबाइल में यूज करके देखिएगा, आप लोगों का जरूर ये एप्लीकेशन चल जाएगा। और इस एप्लीकेशन पे काफ़ी तेज़ी से वर्क हो रहा है, जितना भी इसमें बग और प्रॉब्लम आ रही है सभी कुछ फिक्स कर दिया जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ से गैलरी पे क्लिक करके यहाँ से मोटू का करेक्टर को ऐड कर लेता हूँ। तो गैलरी तो इस तरीके से मैं यहाँ से गैलरी से अपने गैलरी से जाकर यहाँ से मोटू का करेक्टर ले लिया हूँ। उसी तरीके से आप लोग इस वाले भी करेक्टर में आना है, यानी कि चौथे नंबर बॉक्स में आना है। इस वाले बॉक्स में आप लोगों को क्लिक करना होगा। नीचे की साइड जाएंगे, यहाँ से आप लोगों को इंपोर्ट कस्टम का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि इसमें आप लोगों को क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ से आप लोगों को फ्रॉम ड्राइव का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस फ्रॉम ड्राइव में आप लोगों को टिक लगा देना होगा। उसके बाद यहाँ से लोड पे जैसे क्लिक करेंगे आप लोगों के सामने इस तरीके से गैलरी आ जाएगा। उसके बाद यहाँ से गैलरी पे क्लिक करके आप लोगों को ये घोस्ट वाला करेक्टर को ले लेना होगा, जो कि यहाँ से देख सकते हैं। अब उसके बाद यहाँ से करेक्टर सारा कुछ ऐड करने के बाद सिंपली इस तरीके से ओके कर दीजिएगा। और गाइस आप लोग से बता देता हूँ कि ये जो घोस्ट वाला करेक्टर ये Wania Tv के चैनल से मैं लिया हूँ, तो उनके चैनल को भी जाके सब्सक्राइब कर दीजिएगा। उनका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए यहाँ से वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। जैसे कि एनिमेशन कैसे आप लोगों को बनाना है, तो सबसे पहले एनिमेशन बनाने के लिए आप लोगों को क्लिप की ज़रूरत पड़ेगा।
तो इस एप्लीकेशन की मदद से कैसे आप लोगों को क्लिप बनाना है, चलिए आप लोगों को वो मैं सिखा देता हूँ। तो इस तरीके से कैरेक्टर ऐड हो जाने के बाद सिंपली आप लोगों को इसके अंदर बैकग्राउंड को ऐड करना है। बैकग्राउंड कैसे ऐड करना है, बैकग्राउंड को ऐड करने के लिए यहाँ पर क्लिक करके कोई भी बैकग्राउंड डाउनलोड करके रखे हैं, चाहे गूगल से चाहे कहीं से भी आप लोग डाउनलोड करके रखे हैं, तो उसे काफ़ी इजीली इसके अंदर इंपोर्ट करा सकते हैं। तो इंपोर्ट कराने के लिए यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ से इंपोर्ट बैकग्राउंड का ऑप्शन आ जाएगा। याद रखिएगा, सबसे पहले आप लोगों से बता देता हूँ कि इसके अंदर आप लोग जो भी बैकग्राउंड यूज कीजिएगा वो नॉन copyright बैकग्राउंड होना चाहिए। और साथ ही इसके अंदर जो भी आप लोग घोस्ट वाला म्यूजिक या इफेक्ट कोई भी यूज करेंगे वो भी नॉन copyright होना चाहिए, नहीं तो आप लोगों को प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। तो ये आप लोग ध्यान से कीजिएगा। तो चलिए यहाँ से आप लोगों को इंपोर्ट बैकग्राउंड पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आप लोगों का यहाँ से गैलरी ओपन हो जाएगा। उसके बाद अपने गैलरी में से जाके जो भी यहाँ से घोस्ट वाला सीन को यानी कि घोस्ट वाला बैकग्राउंड रखे हैं उसके ऊपर इस तरीके से टैप कर देंगे तो आप लोगों का इस तरीके से बैकग्राउंड ऐड हो जाएगा। या बैकग्राउंड आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं, इसे कैसे डाउनलोड करना है इस वीडियो के लास्ट में मैं बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। उसके बाद बैकग्राउंड ऐड करने के बाद सिंपली यहाँ से आप लोगों को यहाँ से जो भी ऐड आएगा इस ऐड को देखने के बाद इस तरीके से आप लोगों को कट कर देना है। उसके बाद इस तरीके से आप लोगों का करेक्टर ऐड हो जाएगा। अब इन करेक्टर का लोकेशन आप लोगों को फिक्स करना होगा। सबसे पहले ये वाला जो करेक्टर है इसका साइज आप लोगों को थोड़ा सा बड़ा कर लेना होगा ताकि ये इस तरीके से हो जाए। तो चलिए इस तरीके से मैं कर लेता हूँ, इसका साइज यहाँ से इतना बड़ा कर देता हूँ। तो इसी तरीके से आप लोगों को इसका साइज इतना बड़ा कर देना है। उसके बाद यहाँ से इन करेक्टर का लोकेशन जैसे कि मैं बोला हूँ फिक्स करना होगा। तो सिंपली इनका सर देख सकते हैं जो कि लेफ्ट साइड में घुमा है, तो इनका सर सभी का आप लोगों को राइट साइड में घुमाने के लिए इनके सर के ऊपर जो ये वाला प्लस के आइकन दिख रहा है यहाँ पर क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ से आप लोगों को फ्लिप के सामने ग्रीन कलर का जो बॉक्स दिख रहा है इस बॉक्स में आप लोग जैसे ही इस तरीके से टिक लगा देंगे तो आप लोगों का कैरेक्टर का जो सर था लेफ्ट साइड में घुमा यहाँ से राइट साइड में घूम जाएगा। इसी तरीके से बाकी कैरेक्टर का भी आप लोगों को सर लेफ्ट साइड से राइट साइड में लेना होगा। तो सिंपली इनके सर के ऊपर प्लस के आइकन पर क्लिक करके इस तरीके से आप लोग इनका सर को राइट साइड में घुमा लीजिएगा, जो कि इस तरीके से मैं किया हूँ। उसके बाद इस वाले कैरेक्टर को आप लोगों को यहाँ से छोटा करना होगा, जो कि यहाँ से इस तरीके से कर दीजिएगा। इस तरीके से आप लोगों को छोटा करने के बाद यहाँ से मोटू को यहाँ पर कर दीजिएगा। इस लेडी को आप लोगों को और भी छोटा करना होगा और इस तरीके से करके इसको भी यहाँ पर आप लोग कर दीजिएगा। अब इतना हो जाने में सिंपली आप लोग को इसके अंदर आप लोगों को यानी कि वॉइस ओवर करना होगा, यानी कि वॉइस वाला इफेक्ट देना होगा, जो कि बाद में हम लोग काइन मास्टर की मदद से इसके अंदर वॉइस ओवर कर देंगे और वहीं से वॉइस भी चेंज कर देंगे और वहीं से एडिटिंग भी कर देंगे। उसके बाद यहाँ से प्लस के आइकन पे क्लिक करना होगा और यहाँ से I D L का जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर क्लिक करके नीचे की साइड जाएंगे, आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा टाल्क वन का। तो चलिए मैं यहाँ से टाल्क वन के ऊपर आप लोगों को इस तरीके से क्लिक कर देना होगा, जो कि आप लोगों का इस तरीके से हो जाएगा। और गाइज आप लोगों से बता देता हूं कि जब भी आप लोग इसके अंदर बैकग्राउंड ऐड करते हैं तो आप लोगों का अगर बैकग्राउंड अच्छी तरीके से एडजस्ट नहीं होता है तो इस बैकग्राउंड को एडजस्ट करने के लिए यहाँ पर आप लोगों को जो ये वाला बीच वाला जो आइकन दिख रहा है इसके ऊपर जैसे इस तरीके से टैप करेंगे तो ये ग्रीन कलर का हो जाएगा। उसके बाद इस बैकग्राउंड को छोटा बड़ा करके आप लोग काफ़ी इजीली इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं।
तो आप लोग इस तरीके से दोनों हाथ की मदद से यानी कि दोनों थंब की मदद से आप लोग इसे जूम और जूम आउट कर सकते हैं, जो कि इस तरीके से मैं कर रहा हूँ। तो इसी तरीके से आप लोगों को भी कर लेना है और आप लोग काफ़ी अच्छी तरीके से इसे एडजस्ट कर लेना है। तो मेरा यहाँ से एडजस्ट हो चुका है। इस तरीके से एडजस्ट करने के बाद सिंपली इस ग्रीन के अभी जो ग्रीन की है इसके ऊपर एक बार टैप करके अनग्रीन कर देंगे तो ये बैकग्राउंड अब मूव नहीं होगा। अब इतना हो जाने में सिंपली यहाँ से आप लोगों को यहाँ से रिकॉर्डिंग पे क्लिक करके पहला आप लोगों को यहाँ से रिकॉर्ड कर लेना है। जैसे यहाँ रिकॉर्ड में क्लिक करेंगे आप लोगों के सामने यहाँ से स्टार्ट नाउ और कैंसिल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप अगर आप लोग स्टार्ट नाउ पे क्लिक करेंगे तो आप लोगों को रिकॉर्डिंग में प्रॉब्लम होगा या आप लोगों का एप्लीकेशन कट जाएगा या आप लोगों के गैलरी में ये वीडियो सेव नहीं होगा। तो उसके लिए आप लोगों को सिंपली यहाँ से कैंसिल पे क्लिक करना होगा। जैसे कैंसिल पे क्लिक करेंगे ये छोटा-छोटा सभी का आइकन हट जाएगा। उसके बाद प्ले स्टोर से आप लोगों को एक अलग से स्क्रीन रिकॉर्डर डाउनलोड करके उससे इसे रिकॉर्ड कर लेना है। 40 सेकंड का आप लोगों को इस क्लिप को रिकॉर्ड करना है। इस तरीके से रिकॉर्ड करने के बाद मेरा यहाँ से 40 सेकंड का रिकॉर्ड हो चुका है। अब इस तरीके से रिकॉर्ड हो जाने के बाद सिंपली यहाँ से कोने में जो chroma toons लिखा है इस पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आप लोगों को जैसे यहाँ से क्लिक करेंगे इस एप्लीकेशन का रिकॉर्डिंग बंद हो जाएगा। उसके बाद बाद में आप लोग जो अलग से स्क्रीन रिकॉर्डर चालू किए हैं उसका भी रिकॉर्डिंग बंद कर दीजिएगा। चलिए मैं यहाँ से क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद एक ऐड आएगा, इस ऐड को देखने के बाद सिंपली इस तरीके से ओके कर दीजिएगा। तो इस तरीके से एक ऐड आएगा, इस ऐड को आप लोगों को पूरा देखने के बाद इस तरीके से कट कर देना है, जो कि यहाँ से आप लोग काफ़ी इजीली इस तरीके से कर सकते हैं। तो हम लोगों का पहला क्लिप बन गया। दूसरा क्लिप कैसे बनाना है, दूसरा क्लिप बनाने के लिए ये जो अभी है इसके अभी जो यहाँ से ये बोल रहा है तो इसके सर के ऊपर जो प्लस के आइकन है यहाँ पर क्लिक करके और यहाँ से जो फर्स्ट बॉक्स में से टाल को वन इनेबल किया है इसको डिसेबल करना होगा। जो कि डिसेबल करने के लिए आप लोग को यहाँ से I D L का जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो ये पहले जैसा जो करेक्टर था एकदम बिल्कुल नॉर्मल उस तरीके से हो जाएगा। अब यहाँ से मोटू के सर के ऊपर आप लोगों को जो प्लस के आइकन है उसके सर के ऊपर जो प्लस के आइकन है वहाँ पर क्लिक करके फर्स्ट वाले बॉक्स में आप लोगों को क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे आप लोगों के सामने यहाँ से नीचे के साइड जाना होगा और इसको भी यहाँ से टाल को वन इनेबल कर देना होगा, जो कि यहाँ से आप लोगों को नीचे के साइड मिल जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ से दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं टाल को वन का ऑप्शन देखने को मिल गया। इसको इसके ऊपर भी इस तरीके से क्लिक करके आप लोग इसको भी 30 से 40 सेकंड का रिकॉर्ड कर लीजिएगा। जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे आप लोगों के सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा। उसके बाद यहाँ से कैंसिल पे क्लिक करके आप लोग इसे अलग से स्क्रीन रिकॉर्डर से 30 से 40 सेकंड का इसको भी रिकॉर्ड कर लीजिएगा। तो मैं इस क्लिप को भी रिकॉर्ड कर लिया हूँ, तो आप लोग इस तरीके से भी आप लोग रिकॉर्ड कर लीजिएगा ताकि आप लोगों को वीडियो बनाने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो इस तरीके से रिकॉर्ड हो गया है। अब रिकॉर्ड हो जाने के बाद सिंपली एक ऐड आएगा, उस ऐड को देखने के बाद कट कर दीजिएगा। यहाँ पर देख सकते हैं जो कि मैं ऐड को देख लिया हूँ। उसके बाद यहाँ से ऐड को स्किप कर दिया, उसके बाद यहाँ से ओके कर देता हूँ। इस तरीके से मेरा दो क्लिप बन गया है। तीसरा क्लिप कैसे आप लोगों को बनाना है चलिए ये आप लोगों को बता देता हूँ। तो तीसरा क्लिप बनाने के लिए आप लोगों को क्या करना होगा, यहाँ से सभी कैरेक्टर को नॉन यानी कि आइडल कर देना है, यानी कि यहाँ से जो अभी मोटू बोल रहा है इसके सर के ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करके यहाँ से फर्स्ट वाले बॉक्स में जाना होगा। यहाँ से क्लिक करके आप लोगों को जो यहाँ से अभी टाल को इनेबल किया था इसको भी आप लोग डिसेबल कर दीजिएगा, जो कि यहाँ से क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद ओके कर देना होगा। उसके बाद इसको भी आप लोगों को यहाँ से रिकॉर्डिंग पे क्लिक करके 30 से 40 सेकेंड का रिकॉर्ड कर लेना है। तो इस तरीके से तीसरा क्लिप आप लोगों को रिकॉर्ड करना है। जैसे यहाँ पर रिकॉर्डिंग पे क्लिक करेंगे कैंसिल पे क्लिक करना होगा। इसको भी आप लोगों को 30-40 सेकेंड का रिकॉर्ड कर लेना है। तो इस तरीके से रिकॉर्ड करने के बाद आप लोगों को यहाँ से क्लिक करके इसको भी बंद कर दीजिएगा, यानी कि तीसरा क्लिप भी आप लोगों का 30 से 40 सेकेंड का बन गया है। तो इस तरीके से तीसरा क्लिप को भी आप लोग रिकॉर्ड कर लीजिएगा। अब यहाँ से मेरा तीन क्लिप बन गया। उसके बाद यहाँ से एक ऐड आएगा, इस ऐड को देखने के बाद सिंपली इस तरीके से कट कर दीजिएगा। और चौथा क्लिप कैसे बनाना है आप लोगों को चलिए बता देता हूँ। चौथा क्लिप बनाने के लिए आप लोगों को इन तीन कैरेक्टर को हटाना होगा। तो चलिए मैं यहाँ से कैरेक्टर पे क्लिक करके उसके बाद यहाँ से तीन कैरेक्टर को मैं यहाँ से हटा देता हूँ, यानी कि तीनों कैरेक्टर को इधर से हटा देता हूँ। तो सबसे पहले वाले बॉक्स में यहाँ से जाता हूँ, यहाँ से नॉन कर देता हूँ। फिर यहाँ से तीसरे नंबर वाले बॉक्स में जाता हूँ, यहाँ पर से भी नॉन कर देता हूँ। और यहाँ से आप लोगों को दूसरे नंबर वाले भी बॉक्स में जाके इस तरीके से नॉन करके ओके कर देना होगा। उसके बाद यहाँ से रिकॉर्डिंग पे क्लिक करके आप लोगों को इसको भी 30 से 40 सेकंड का रिकॉर्ड कर लेना है। तो यहाँ से हम लोगों का चौथा क्लिप है। अब इन क्लिप को सभी को आप लोग एक साथ एडिट करके कैसे कार्टून में कन्वर्ट करना है चलिए आप लोगों को बता देता हूँ। तो उसके लिए आप लोगों को सबसे पहले काइन मास्टर का जरूरत पड़ेगा, जो कि काइन मास्टर का डाउनलोड लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वो बिल्कुल फ्री है, नो वाटर मार्क है, तो उसे भी जाके आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए काइन मास्टर फटाफट ओपन करते हैं। उसके अंदर कैसे वॉइस ओवर करना है, कैसे एडिटिंग करना है, कैसे इफेक्ट लगाना, सारा कुछ आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो कि मैं यहाँ से काइन मास्टर ओपन कर लिया हूँ। इस तरीके से आप लोग भी काइन मास्टर डाउनलोड करके इसे ओपन कर लीजिएगा। अब इसके अंदर आप लोगों को कैसे एडिटिंग करना है इसके बारे में आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ से स्क्रीन रिकॉर्डर से मैं इसको रिकॉर्ड किया हूँ, तो यहाँ से स्क्रीन रिकॉर्डर में चला जाता हूँ। उसके बाद एक एक करके आप लोगों को यहाँ से अपने क्लिप को लेना होगा। तो पहला यहाँ से हमारे सीन में यहाँ से मोटू बोलेगा, जो कि यहाँ से मोटू का यहाँ से वीडियो क्लिप लेना होगा। उसके बाद यहाँ से दूसरा ये वाला लेना होगा और तीसरा ये वाला लेना होगा। उसके बाद चौथा ये वाला आप लोगों को खाली वाला ले लेना होगा इस तरीके से। तो यहाँ से चारों क्लिप आप लोगों का ऐड हो गया। तो सबसे पहले इस तरीके से क्लिप को ऐड करने के बाद आप लोग सबसे पहले इसका ऑडियो पहले म्यूट कर दीजिएगा। यहाँ से आप लोगों को जाना होगा, यहाँ से पूरा ऑडियो आप लोगों को इस तरीके से म्यूट कर देना है। जो भी एक्स्ट्रा पार्ट आप लोगों का रिकॉर्ड हुआ है इस तरीके से देख सकते हैं, जो कि मेरा यहाँ से एक्स्ट्रा पार्ट रिकॉर्ड हुआ है, तो इसको भी यहाँ से मैं कट करके निकाल देता हूँ, जो कि यहाँ से देख सकते हैं। इस तरीके से इस एक्स्ट्रा पार्ट को भी मैं यहाँ से कट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ से आप लोगों को इस तरीके से करना है और इस क्लिप को और छोटा मैं कर लेता हूँ यहाँ से इस तरीके से। अपने यहाँ से अपने वीडियो के हिसाब से आप लोग जितना देर का वीडियो बनाना चाहते हैं उतना क्लिप आप लोग यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद सभी का ऑडियो आप लोगों को याद रखिएगा, सभी को ऑडियो आप लोग इस तरीके से म्यूट कर दीजिएगा और आप लोग अपने वीडियो जितना देर का बनाना चाहते हैं उतने देर का यहाँ से क्लिप ले लीजिएगा अपने हिसाब से। इसके अंदर कैसे वॉइस ओवर करना है, वॉइस चेंज कैसे करना है, वो भी इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को जरूर पूरा देखिएगा। तो इस तरीके से मैं यहाँ से छोटा-छोटा क्लिप लेने वाला हूँ ताकि आप लोगों को काफ़ी अच्छी तरीके से मैं बता सकूँ कि कैसे आप लोगों को घोस्ट वाला कार्टून वीडियो बनाते समय एडिटिंग कैसे करना है। तो इस तरीके से मैं यहाँ से सारा कुछ कट कर दिया हूँ और यहाँ से कुछ चार छोटे छोटे क्लिप ले लिया हूँ। उसके बाद इस तरीके से हो जाने के सिंपली यहाँ से सबसे पहले आप लोगों को इन क्लिप के ऊपर वॉइस ओवर करना होगा। यहाँ से वॉइस पे क्लिक करके और आप लोग मैसेज बॉक्स में या कमेंट बॉक्स में या इंस्टाग्राम पे आप लोग पूछते हैं कि सर कहाँ से स्टोरी लिया जाता है, तो आप लोग स्टोरी अपने हिसाब से भी बना सकते हैं। अगर नहीं मिलता है तो सिंपली आप लोग यूट्यूब पे जाके वीडियो देखेंगे, वहाँ से बहुत ढेर सारा आप लोगों को कार्टून के अंदर स्टोरी देखने को मिल जाएगा, जो कि इसी स्टोरी को लेकर आप लोग उसमें थोड़ा सा चेंजेस करके उस पर वीडियो बना दीजिएगा, आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। तो चलिए इन क्लिप के ऊपर आप लोगों को वॉइस ओवर करना है। वॉइस ओवर करने के लिए सिंपली यहाँ से रिकॉर्डिंग पे क्लिक, स्टार्ट पे क्लिक के बाद यहाँ से स्टॉप कर दीजिएगा। तो इस तरीके से मेरा वॉइस ओवर हो गया है। उसके बाद यहाँ से जो भी एक्स्ट्रा पार्ट यहाँ से अब बच रहा है इसको भी आप लोग इस तरीके से ट्रिम कर दीजिएगा, जो कि यहाँ से कैंची के ऑप्शन पे जाइएगा, यहाँ से आप लोगों को एक कैंची का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद इस तरीके से कर दीजिएगा। अब इस वॉइस को चेंज करना चाहते हैं, सिंपली इस वॉइस के ऊपर एक बार आप लोगों को क्लिक करना होगा। यहाँ से वॉइस चेंजर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस वाले नए वाले जो आप लोगों को काइन मास्टर, इसके अंदर बहुत ढेर सारा वॉइस देखने को मिल जाएगा, जो कि यहाँ से सभी तरह का आप लोगों को घोस्ट वाला, यहाँ से सभी तरह का आप लोगों को वॉइस चेंजर देखने को मिल जाएगा। और जो मैं यहाँ से वॉइस चेंजर यूज किया था यहाँ से घोस्ट के लिए, यानी कि इस वाले करेक्टर के ऊपर जो ये वाला यूज किया था, तो यहाँ से ये वाला इसके ऊपर क्लिक करके यूज कर लीजिएगा। यहाँ से पॉपी वाला इसको करेंगे तो ये घोस्ट वाला में आप लोगों का वॉइस चेंज हो जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा लगा है, लगता है। इसी तरीके से आप लोगों को दूसरे क्लिप के ऊपर भी यहाँ सभी क्लिप के ऊपर आप लोगों को फटाफट वॉइस ओवर कर लेना है। अब इसके अंदर आप लोगों को इफेक्ट कैसे लगाना चलिए आप लोगों को बता देता हूँ। तो इस तरीके से हो जाने में सिंपली यहाँ से आप लोगों को एक छोटा सा ये वाला क्लिप, यहाँ से ये वाला जो क्लिप है आप लोगों को छोटा वाला यूज करना होगा। सिंपली यहाँ से क्लिक करके कट कर दीजिएगा, तो ये वाला आप लोगों का छोटा क्लिप हो जाएगा। अब इस तरीके से आने के बाद फर्स्ट वाले यहाँ से आने के बाद यहाँ पर आप लोग आ जाइएगा ये वाला एंड में। उसके बाद यहाँ से लेयर पे जाना होगा। लेयर पे जाने के बाद सिंपली यहाँ से स्टिकर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस स्टिकर में आप लोगों को जाने के बाद सिंपली यहाँ से आप लोगों को ये वाला जो यहाँ से कोने में ये वाला दिख रहा है आइकन, इस पर क्लिक करके आप लोग इसमें से जाके एक्शन स्टिकर में जाके ये वाला स्टिकर जाके डाउनलोड कर लीजिएगा। इसमें आप लोगों को ये सारा इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। तो मैं इसे डाउनलोड किया हूँ, तो आप लोग भी जाके इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ से मैं यहाँ से आके ये वाला स्टिकर ये वाला मैं लगा लेता हूँ। तो इस तरीके से लगाने में सिंपली यहाँ से आप लोग इस तरीके से कर लीजिएगा। उसके बाद आप लोगों को इसको छोटा करके और यहाँ से रोटेट करके आप लोगों को इस तरीके से यूज कर लेना होगा, जो कि जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ इस तरीके से अगर आप लोग यूज करेंगे तो आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से आप लोग कर लीजिएगा। तो इस तरीके से आप लोगों का हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से दूसरा जो आप लोगों को लेना है, यहाँ से आप लोगों को फिर से फ्रंट में आ जाना होगा। उसके बाद लेयर पे जाके यहाँ से आप लोगों को मीडिया में जाना होगा और यहाँ से एक ग्रीन स्क्रीन आप लोगों को ये वाला ले लेना होगा, हैंड वाला, जो कि यहाँ से देख सकते हैं। इस तरीके से ये वाला ले लेना होगा। जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है आप लोग इसे इस तरीके से कट कर दीजिएगा। यहाँ से जो भी एक्स्ट्रा पार्ट इसमें है तो इस तरीके से कट कर दीजिएगा।
तो मैं यहाँ से इस तरीके से कट कर देता हूँ यहाँ से। उसके बाद यहाँ से फ्रंट में आप लोगों को यहाँ से बिल्कुल इसी वीडियो के बराबर करना होगा ताकि आप लोगों का एक साथ आप लोगों का इफेक्ट हो। उसके बाद यहाँ से आप लोगों को इस तरीके से करना है इसको, उसके बाद इसको पूरे वीडियो में रहने देना है। तो मैं यहाँ से इस तरीके से एडजस्ट कर लेता हूँ। उसके बाद इसके ऊपर क्लिक करके आप लोगों को यहाँ से क्रोमा की में जाना होगा और क्या यहाँ से ग्रीन बैकग्राउंड जो है इसको रिमूव कर देना होगा। यहाँ से क्रोमा की का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ से इसको इनेबल कर दीजिएगा। इस तरीके से इनेबल कर देंगे तो यहाँ से ग्रीन बैकग्राउंड हट जाएगा। उसके बाद इसके मदद से आप लोग इसे एडजस्ट कर सकते हैं। अब इसका यहाँ से लोकेशन आप लोग छोटा करके और इसका यहाँ से लोकेशन फिक्स कर लीजिएगा, जो कि इस तरीके से। तो यहाँ से इस तरीके से मेरा लोकेशन फिक्स किया है। उसके बाद यहाँ से आप लोगों को जो ये इलेक्ट्रिक वाला है इसका आप लोगों को यहाँ से एक आप लोगों को इफेक्ट लगाना होगा, साउंड इफेक्ट। उसके बाद मैं ऑडियो पे क्लिक करता हूँ। यहाँ से आप लोगों को यहाँ से सॉन्ग में जाना होगा और इस तरीके से मैं यहाँ से इलेक्ट्रिक इफेक्ट डाउनलोड करके रखा हूँ, तो उसे आप लोग यूज कर लीजिएगा। उसका भी आप लोग डाउनलोड लिंक चाहते हैं तो उसका भी मैं यहाँ से लिंक दे दूंगा, तो इसे भी जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। तो इसको भी यहाँ से आप लोगों को बिल्कुल थोड़ा सा यूज करना है, जो कि यहाँ से आप लोगों को यहाँ पर लाना होगा और इसको थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं और यहाँ से इसको कट कर देते हैं, जो कि इलेक्ट्रिक इफेक्ट था। इस तरीके से आप लोग इसे कट कर दीजिएगा। अगर यूट्यूब पे आप लोग जाके सर्च करेंगे इलेक्ट्रिक इफेक्ट, तो इस तरीके से करेंगे तो आप लोगों को इस तरीके से ये आ जाएगा इलेक्ट्रिक इफेक्ट वाला साउंड। तो इसे आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा एम पी थ्री में। तो मेरा यहाँ से सारा कुछ हो गया। उसके बाद यहाँ से आप लोगों को एक चीज़ और ऐड करना है, जो कि यहाँ से आप लोगों को लेयर में जाना होगा और यहाँ से इफेक्ट में जाना होगा। आप लोगों को यहाँ से एक ये वाला आप लोगों को लाइट, लाइट ब्लिंकिंग वाला ये आप लोग इफेक्ट लगा लीजिएगा और इसको आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं, अगर आप लोगों को नहीं दिख रहा है तो यहाँ से कोने में जाके इसे आप लोग काफ़ी इजीली यहाँ से क्लिक करके इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। इन दोनों को आप लोग इसे यूज कर सकते हैं, बट इसे मैं यूज करने के लिए नहीं बताने वाला हूँ। चाहो तो आप लोग सिंपली इसके ऊपर इस तरीके से क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको इस तरीके से पूरे वीडियो में लगा देंगे और यहाँ से पूरा वीडियो में नहीं लगाना, हल्का सा आप लोगों को जहाँ इफेक्ट देना है ये वाला आप लोगों को रोने धोने वाला ये वाला जो घोस्ट वाला। उसके बाद यहाँ से क्लिक करके इसे ब्लिंकिंग लाइट में जाना होगा सबसे पहले। उसके बाद यहाँ से अल्फा ऑप्सिटी में जाके इसका ऑप्सिटी आप लोगों को कम कर देना है, कम से कम यहाँ से 23 कर देना है। उसके बाद यहाँ से एक्स्ट्रा पार्ट जो भी है यहाँ से इस तरीके से कट कर दीजिएगा। अब इस तरीके से हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से इसी स्टिकर के ऊपर आप लोगों को फिर से क्लिक करके और यहाँ से लेयर में जाना होगा। लेयर पे क्लिक करके मीडिया में जाना होगा। मीडिया पे क्लिक करके आप लोगों को एक और इफेक्ट देखने को मिल जाएगा, जो कि यहाँ से मैं डाउनलोड करके इसको भी रखा हूँ। तो आप लोगों को ये यूट्यूब पे काफ़ी इजीली मिल जाएगा। यहाँ से आप लोग इस तरीके से फायर इफेक्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से एक एक करके डाउनलोड करके रखा हूँ, तो आप लोगों को ये सभी फाइल के अंदर सारा के सारा मिल जाएगा। तो आप लोग जाके डाउनलोड कर लीजिएगा। ये सभी नॉन copyright है, बिल्कुल फ्री है, तो आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ से इस तरीके से जहाँ एंड होता है यहीं पर इसको हम लोग कट लगाने वाले हैं, जो कि यहाँ से कट लगा देते हैं।
तो एक्स्ट्रा पार्ट इस तरीके से कट करके हटा देना है। अब यहाँ से आप लोगों को इस तरीके से करके इसका भी क्रोमा की करके आप लोगों को ग्रीन बैकग्राउंड हटा देना हो, जो कि यहाँ से क्रोमा की पे क्लिक करके यहाँ से इनेबल करके आप लोगों को की कलर में जाना होगा। यहाँ से की कलर पे क्लिक करना होगा। यहाँ से क्लिक करने के बाद यहाँ से आप लोगों को ग्रीन कलर सेलेक्ट करके इस तरीके से ओके कर दीजिएगा तो आप लोगों का हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से आप लोगों को इसको यहाँ पर लगाना होगा ताकि ये हाथ इसके बीच में ना आए। उसके बाद इसको बड़ा करके आप लोग ऊपर के साइड कर दीजिएगा ताकि आप लोगों का इफेक्ट जो है इस तरीके से कटे ना। तो उसके बाद यहाँ से प्ले करके देख लीजिएगा। अगर आप लोगों को इस तरीके से प्ले करके चेक कर लीजिएगा तो आप लोगों को पता चल जाएगा। जो भी यहाँ से एक्स्ट्रा पार्ट यानी कि बाहर के साइड जो आ गया है उसको यहाँ से इस तरीके से कट कर देना होगा। यहाँ से इस तरीके से जाना होगा, कैंची पे क्लिक करके इस तरीके से कट कर देना होगा। और इसके अंदर आप लोगों को यहाँ से जो भी यहाँ से आप लोगों का घोस्ट वाला साउंड इफेक्ट है उसे भी आप लोग यहाँ से लगा लीजिएगा। अब घोस्ट वाला जो साउंड इफेक्ट है यहाँ से जो अभी एक छोटा सा यहाँ से वॉइस रोने वाला जो आता है तो उसे आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, और नहीं तो उसका भी आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे दे दूंगा। तो आप लोग यहाँ से सिंपली जाना होगा और मैं यहाँ से इधर ही कहीं डाउनलोड करके रखा हूँ तो उसे यहाँ से फटाफट ढूंढ लेता हूँ। उसके बाद यहाँ से आप लोगों को मैं लगा के दिखा देता हूँ, जो कि इधर ही मेरे को यहाँ से मिल जाएगा। तो यहाँ से इसके अंदर आप लोगों को जो यहाँ से साउंड इफेक्ट है ये वाला आप लोगों को लगाने के लिए नहीं बताने वाला हूँ। सिंपली यहाँ से आप लोगों को जैसे कि ये वाला मैं डाउनलोड करके रखा हूँ तो इसके ऊपर इस तरीके से क्लिक करके इसे ऐड कर लेता हूँ। और फिर यहाँ से ये मोटू पतलू वाला जो यहाँ से इसको भी ऐड कर देता हूँ। जितना भी यहाँ से घोस्ट वाला आप लोगों को साउंड इफेक्ट था वो सारा का सारा मैं यहाँ से ले लेता हूँ। तो इस तरीके से यहाँ से देख सकते हैं। तो यहाँ से मेरा घोस्ट वाला जो यहाँ से था वो लग गया है, जो कि इस तरीके से और उसके पूरा वीडियो में इस तरीके से आप लोगों को रहने देना है। चाहो तो यहाँ से आप लोग इसको हल्का भी इस तरीके से ले सकते हैं और यहाँ से आप लोगों को अपने हिसाब से अब इसके अंदर आप लोगों को यहाँ से बैकग्राउंड म्यूजिक लेना होगा, यानी कि घोस्ट वाला अपने हिसाब से बैकग्राउंड म्यूजिक लेना होगा ताकि आप लोगों का सेम वीडियो ना बने। तो इसलिए आप लोगों को मैं यहाँ से जो भी इंपॉर्टेंट यहाँ से आप लोगों को बैकग्राउंड म्यूजिक है वही मैं दूंगा। उसके बाद अदरवाइज आप लोगों को डाउनलोड करके इसके अंदर यूज करना होगा। तो आप लोगों का इस तरीके से वीडियो बन जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ से बैक कर देता हूँ और यहाँ से आप लोगों को प्ले करके दिखा देता हूँ जो कि यहाँ से हम लोगों का वीडियो कैसा बनाया था। यहाँ पर देख सकते हैं जो कि इस तरीके से आप लोगों का वीडियो बन जाएगा। तो चलिए मैं इसको प्ले करके आप लोगों को एक बार चेक करा देता हूँ।
अरे सुनो दोनों, इस घर से तुम निकल जाओ। अरे अरे सुनो दोनों, इस घर से तुम निकल जाओ। यह घर इन दोनों का पूर्वजों का है। इस घर में तुमको रहने का कोई हक नहीं। इस घर को तुम छोड़ के अभी के अभी चले जाओ।
हा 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 हा, मूर्ख तुम लोगों की इतनी हिम्मत, आज तुम्हें यहाँ पर मरना ही होगा। मैं तुम्हें आज इतनी बुरी मौत दूंगा, तुम्हारी रूह भी कांप उठेगी।